नमस्कार में फोजय फिरोज मलेक और आप देख रहे हैं समचार इंडिया उत्रपिदेश की राजधानी लखनाव में लोगों को घर घर जाकर वैक्सीन दी जाएगी लोगों को अपने घरों पर ही कोरोना वैक्सीन की डोज मिल सकेगी उनकॉल वैक्सीनेशन के लिए 25 मोबाइल वैन मौजूद रहेंगे लोगों इलागों में दो वैक्सीनेटर, दो डाटा ओपरेटर और एक डॉक्टर की टीम मौजूद रहेंगे यह प्रियोग करने वाला लखनाव सूबे का पहला जिला है वैक्सीनेशन की रफ्तार बढ़ाने के लिए वैक्सीनेशन की बढ़ती मांग के बीच यह गदम उठाया गया है लखनाव के डीम अभिशेक प्रकाश ने मंगलवार से इस अभ्यान की शुरुवात की है बता दें कि कोरोना वाइरस की तीसरी लहर की आशंकाव के बीच वैक्सीनेशन में भी तेजी लाई जा रही है इससे पहले सोमवार को केंजरिय स्वास्त मंतरी मंसुक मंडाविया ने बताया था कि भारत ने कोरोना वैक्सीन की 75 करोड से अधिक डोज लगाने की अतिहासिक उपलब्दी हासिल कर लिया देश में कोरोना के मामले थोड़े कम होने शुरू हो गए हैं जो मामले पहले 40,000 से उपर चल रहे थे अब उनका ग्राफ 30,000 से नीचे आने लगा है लेकिन हैरानी की बात ये है कि केरल में कोरोना मिटर अभी फुल स्पीड में दोड रहा है देश में जरूर सुधार है लेकिन केरल में सिती चिंता जनक बनी हुई है पिछले 24 घंटे की बात करें तो केरल में कोरोना के कुल 20,240 नए मामले दर्च किये गए हैं 66 लोग ऐसे भी हैं जो इस महमारी के आगे दम तोड़ गए है इसके अलावा 39,710 लोगों ने कोरोना पर जीद भी दर्च किये लेकिन फिर भी केरल में हालात काबू से बाहर हैं और मामले भी लगतार बढ़ते दिख रहे हैं केरल के बाद तमिलनाडू में कोरोना मामले फिर बढ़ने शुरू हो गए हैं जो आकड़ा पहले 1500 के अंदर चल रहा था अब रभी वार को वो 1608 तक जा पहुंचा वही 22 लोगों ने 24 घंटे में अपनी जान गवाई जो कि कल किये गए आकड़ोस की तुलना में 14.3 प्रोतिशत कम हैं वहीं बीते दिन में 34,848 मरीज रिकवर यानि ठीक हुए हैं जबकि 338 कोरोना मरीजों की मौत हुई है अब के रहल में स्थिती चिंता जनक है महरास्ट्र भी अपने मामलों में महरास्ट्र में भी मामले ज्यादा कम नहीं हुए है लेकिन देश में सबसे बड़े राज्ये यूपी में कोरोना बिल्कुल कंट्रोल में दिखाई दी रहा है अब राज्ये में 34 जिले पूरी थरा से कोरोना मुक्त बताय जा रहे है वहीं पिछले 24 घंटों में 21 नए मरीज सामने आए है ऐसे में रिकवरी रेट भी शानदार चल रहा है और संक्रमन दर भी काबू में है यूपी सा आगे चलें तो दिल्ली में भी कोरोना ग्राफ नीचे आया है इसले 24 घंटे में राजधानी में कोरोना के 22 नए मामले सामने आए है वहीं किसी ने भी अभी तक अपनी जान नहीं गवाई है इस रिबोर्ट ने वस इतना ही देश और दुनेस जोड़ी तवान खबरों के लिए देखते रहिए समचार इंडिया नमस्कार